Krishna IAS में आपका एक बार स्वागत है। और ये आज हम बात कर रहे हैं BPSC 64 के INTERVIEW के लिए। बहुत समय से आप लोगों की एक डिमांड रही है कि बिहार से संबंधित जो एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं उनके वर्क पर एक वीडियो बनाया जाए। ये मैं देख रहा हूँ कि कई लोगों ने हमें मैसेज किया है कि बिहार के जो मानव शास्त्री हैं उनकी कंट्रीब्यूशन जो एंथ्रोपोलॉजी में है, तो उनकी कंट्रीब्यूशन पर एक वीडियो या एक गाइडेंस की आप पे आवश्यकता महसूस कर रहे हैं। तो बिहार में जो एंथ्रोपोलॉजिस्ट बिहार से हुए हैं उनके जो कुछ इम्पॉर्टेंट चार पांच लोग हैं जो इम्पॉर्टेंट हैं। पहला इम्पॉर्टेंट है नाम जो बिहार से जिनका संबंध है वो है एस सी राय, राइट, शरद चंद्र रे। हालांकि ओरिजिन उनका जो था मूलतः वो बंगाल से संबंधित थे, लेकिन बिहार में उन्होंने वर्क किया है। और एस सी राय से क्वेश्चन आपको अवश्य पूछी जाएगी क्योंकि एस सी राय को फादर ऑफ इंडियन एंथ्रोपोलॉजी भी कहा जाता है। तो बिहार के संदर्भ में एस सी राय जो है झारखंड में खास करके वो बाय प्रोफेशन वो वकील थे, एडवोकेट थे, लेकिन जब रांची हाई कोर्ट में वे प्रैक्टिस कर रहे थे तो फिर उनकी रुचि जनजातीय लोगों में डेवलप कर गई और उन्होंने झारखंड के यानी बिहार के जनजातियों पर बड़ा अच्छा वर्क किया है, जिसमें जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट वर्क है मुंडा एंड देयर कंट्री, ये 1912 ईस्वी में उन्होंने मुंडा जनजाति पर एक विस्तृत निबंध लिखा। और ये बुक जो है मुंडा जनजाति की संस्कृति के संदर्भ में, मुंडा जनजाति की इथनोग्राफी के संदर्भ में आज के डेट में एक बहुत महत्वपूर्ण सोर्सेज है। इससे में उन्होंने मुंडा जनजाति का प्राचीन भारत से लेकर के आज यानी 1912 तक के उनके इतिहास और उनके संस्कृति के विभिन्न पक्षों को रेखांकित करने का प्रयास किया है। दूसरा, दूसरी उनकी महत्वपूर्ण जो कृति है उड़ान ऑफ छोटा नागपुर, यानी छोटा नागपुर की उड़ाव। तो उरांव जनजाति की संस्कृति पर भी उनका प्रभावशाली लेखन है और इसमें उन्होंने उरांव जनजाति की जो घूम क्रिया, जिसको आप युवागिरी कहते हैं, उरांव जनजाति की घूम क्रिया युवागिरी है और उरांव जनजाति के जीवन एवं संस्कृति के संदर्भ में व्यापक के विस्तृत चर्चा की है। तो आपसे अगर प्रश्न पूछा जाए, सिंपल प्रश्न पूछे जाते हैं कि एस सी राय के कुछ वर्क की चर्चा कीजिए, तो ये दो इंपॉर्टेंट वर्क आप लोग याद रखिएगा। हालांकि एस सी राय के जो वर्क हैं वो काफ़ी हैं और सभी को आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है। ये दो महत्वपूर्ण चीज़ आप याद रखेंगे।
दूसरा महत्वपूर्ण नाम है बिहार से जो एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं वो हैं एलपी विद्यार्थी, जो मूलतः बिहार के रहे हैं। और एलपी विद्यार्थी का बिहार के जनजातियों के संदर्भ में बड़ा ही व्यापक अध्ययन है। एक चीज ध्यान में ये रखना है कि जब एंथ्रोपोलॉजिस्ट को तैयार करते हैं तो कई बार जो इंटरव्यूअर हैं वो आपसे पूछ लेते हैं कि आपने एलपी विद्यार्थी की कोई पुस्तक पढ़ी है क्या। आप ये कंट्रीब्यूशन को अगर उसके बताएं तो फिर वो पूछेंगे कि आप उनकी किसी पुस्तक के बारे में बताइए। तो ध्यान ही रखना कि एलपी विद्यार्थी ने कई पुस्तकें लिखी है, लेकिन एक सबसे मोस्ट पॉपुलर उनकी पुस्तक है ट्राइबल कल्चर ऑफ इंडिया। और अगर आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं और ख़ास करके अगर बिहार के जनजातियों के बारे में अगर आप अच्छा सूचना प्राप्त करना चाह रहे हैं तो ट्राइबल कल्चर ऑफ इंडिया आप ये थोड़ा सा देख सकते हैं। ये बड़ा ही इम्पॉर्टेंट जो है बुक है, जो बड़ा सिंपल है, जो हिंदी मीडियम के छात्र हैं वो भी उसको देख सकते हैं। इसके अलावा एलपी विद्यार्थी का वर्क जो है अप्लाइड एंथ्रोपोलॉजी। इसके अलावा एलपी विद्यार्थी के दो केस स्टडी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो मालेर पहाड़िया पर, जिसके अंतर्गत उन्होंने नेचर मैन स्पिरिट कॉम्प्लेक्स की अवधारणा का प्रतिपादन किया, और दूसरा सेक्रेड कॉम्प्लेक्स ऑफ हिंदू गया। ये तो आप याद ही रखिएगा, दोनों बुक भी है और ये बड़ा इंपॉर्टेंट भी है, तो इन दोनों चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा एलपी विद्यार्थी ने ये इंडियन एंथ्रोपोलॉजी की जो डेवलपमेंट है उस पर भी उन्होंने बड़ा ही प्रभावशाली लेखन कार्य किया है। इसके अलावा एलपी विद्यार्थी ने घाघरा नामक गांव जो है झारखंड में, उसका उन्होंने अध्ययन किया था। और यह गांव जो है एक ऐसा गांव है जिसमें जनजातीय और गैर जनजातीय दोनों ही समुदाय के लोग रहते हैं। इसके अलावा अप्लाइड एंथ्रोपोलॉजी, एक्शन एंथ्रोपोलॉजी में एलपी विद्यार्थी ने कामड़ी प्रोजेक्ट का निर्माण किया था और उस प्रोजेक्ट को अपनी गाइडलाइन में उन्होंने सफलीभूत किया था। तो आप एलपी विद्यार्थी को ध्यान में रखिएगा। और एलपी विद्यार्थी जो है बिहार यूनिवर्सिटी, यानी उस समय रांची यूनिवर्सिटी भी बिहार यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आती थी, उसमें एचओडी थे एंथ्रोपोलॉजी डिपार्टमेंट के, राइट। और वो भारत में एक ऐसे मानवशास्त्री हैं जिनकी इंटरनेशनल ख्याति है। तीसरा इंपॉर्टेंट जो पर्सनालिटी है अगर बिहार से जिनका संबंध है वो है डीएन मजूमदार। बहुत कम लोग जानते होंगे कि डीएन मजूमदार जो है बिहार से हैं और डीएन मजूमदार का पटना से संबंध रहा है। डीएन मजूमदार ने 1924 ईस्वी में एंथ्रोपोलॉजी में पोस्ट ग्रेजुएट किया कलकत्ता यूनिवर्सिटी में और बाद में उन्होंने लखनऊ यूनिवर्सिटी में कार्य किया।
लेकिन डी एन मजूमदार का जो बिहार की जनजाति है उस पर भी प्रभावशाली लेखन है और एक महत्वपूर्ण उनका वर्क है चेंजिंग हो, हो जनजाति में जो परिवर्तन है उसका अध्ययन डी एन मजूमदार कर रहे हैं। इसके अलावा डी एन मजूमदार के बाद अगर आपको बिहार के मानव शास्त्रियों को ध्यान में रखना है तो डॉक्टर सच्चिदानंद, डॉक्टर सच्चिदानंद जो है एन सिन्हा इंस्टीट्यूट पटना में स्कॉलर थे, रिसर्च स्कॉलर थे और उन्होंने सोशल एंथ्रोपोलॉजी के क्षेत्र में महत्वपूर्ण कार्य किया है। और बिहार के संदर्भ में जहां तक बात हम करें तो cultural, culture change in tribe of Bihar, इसमें उन्होंने, ये बुक है उनका मुंडा एंड उरांव, इसमें उन्होंने मुंडा और उरांव जनजाति में जो सांस्कृतिक परिवर्तन हुए हैं उस सांस्कृतिक परिवर्तन पर विशेष रूप से उसका अध्ययन किए हैं। इसमें वो खास करके जो उनके जुआ गृह हैं उस जुआ गृह में भी जो परिवर्तन हो रहा है उस परिवर्तन को भी रेखांकित करते हैं। और डॉक्टर सच्चिदानंद, डॉक्टर सच्चिदानंद जो है जनजातीय लोग जो हिंदूकरण से प्रभावित होते हैं उस पर भी बड़ा ही स्पष्ट और प्रभावशाली विचार रखते हैं, जिसका उन्होंने इंफॉर्मेशन दिया है। इसके अलावा सुरजीत सिन्हा, जिनके बारे में कम लोगों को जानकारी होगी, सुरजीत चंद्र सिन्हा, इनका भी संबंध बिहार से है। और सुरजीत सिन्हा ने भूमि जनजाति में राजपूताइजेशन यानी संस्कृतिकरण की जो प्रक्रिया है उसका अध्ययन किया है। और इसके अलावा एक महत्वपूर्ण पर्सनालिटी है माखन झा। माखन झा बिहार के एलपी विद्यार्थी के बाद रांची यूनिवर्सिटी में एक बहुत ही महत्वपूर्ण एंथ्रोपोलॉजिस्ट के रूप में उभरे, जिन्होंने sacred complex of Ratanpur and sacred complex of Janakpur का अध्ययन किया। और खास करके माखन झा ने एंथ्रोपोलॉजी के लगभग सभी सेक्शन में लेखन कार्य किया है। अगर आपसे अगर उनके कुछ वर्क के बारे में पूछा जाए तो एंथ्रोपोलॉजिकल थ्योरी पर उनका बहुत ही वर्क बेहतर है और वो बहुत ही पतली किताब है, आपको कहीं भी मिल जाएगी एंथ्रोपोलॉजिकल थ्योरी। इसके अलावा सोशल एंथ्रोपोलॉजी में भी उन्होंने बड़ा ही अच्छा वर्क किया है। तो आप इस तरह से इन मानव शास्त्रियों के वर्क को ध्यान में रखेंगे और इसको ध्यान में रख करके आप इनके बारे में जानकारी एकत्रित करके आप इससे रिलेटेड जो प्रश्न होंगे उस प्रश्न का आप आंसर दे सकते हैं, राइट। और इससे एक हम आपको आइडिया दे रहे हैं कि आप इस तरह से इनके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं और फिर इस इंफॉर्मेशन को और गैदर करके एक सिस्टमेटिक रूप आप दे लेंगे और फिर इससे आप प्रश्नों का हल कर लेंगे, क्योंकि सामान्य रूप से बहुत इजी प्रश्न पूछे जाते हैं कि आप फेमिलियर हैं या नहीं। और इसलिए जब बिहार के एंथ्रोपोलॉजिस्ट से ये प्रश्न पूछा जाए कि आप फेमिलियर हैं कि नहीं, तो आपसे अपेक्षा की जाती है कि आप उससे फेमिलियर हैं और उनके कुछ वर्क यानी बुक्स के नाम भी अगर आप याद रखें तो बेहतर होगा। और ख़ास करके आप ध्यान रखिएगा कि वो बुक के ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है जो कि आम तौर पर अवेलेबल है और उसके माध्यम से आप चीज़ों को रेखांकित कर सकते हैं। जैसे कई लोगों का बुक जो है आपके सिलेबस में भी चलती है, तो उस बुक को तो ज़रूर आपको जानकारी होनी चाहिए और ख़ासकर उसको जानकारी ही नहीं होनी चाहिए, उसको एक बार आप देख लीजिए कम से कम उसमें क्या-क्या कंटेंट है, क्योंकि कई बार लोग पूछ देते हैं कि क्या एलपी विद्यार्थी की किसी को किसी पुस्तक को आपने पढ़ा है, और आपने अगर झूठ नहीं बोलना है, ध्यान ये रखना, तो आप अगर बोल रहे हैं कि नहीं हमने ट्राइबल कल्चर ऑफ इंडिया पढ़ा है एलपी विद्यार्थी का, तो उसमें अगर वो पूछ दें कि इसमें पहला चैप्टर में क्या है और अगर आप नहीं पढ़े हैं तो फिर क्या होगा कि आप वहां पर गलत सिद्ध हो जाएंगे। तो कम से कम ट्राइबल कल्चर ऑफ इंडिया तो आप देख लीजिए। उसी तरह से D N Majumdar, Madan and Majumdar की बुक है an introduction to social anthropology, जो कि डी एन मजुमदार बहुत ही फेमस हैं। तो आपको कम से कम एक उसकी जानकारी तो होनी चाहिए कि हाँ हमने डी एन मजुमदार की और मदान के साथ जो उन्होंने बुक लिखी है an introduction to social anthropology, उसका अध्ययन किया है। यह बुक जो है आपको हिंदी माध्यम में भी उपलब्ध है और अंग्रेजी माध्यम में भी उपलब्ध है। उसी तरह से मैंने माखन झा की बातें की कि माखन झा के बारे में अगर कंट्रीब्यूशन के बारे में अगर बात करें तो आप भी बता दें, ठीक है कि उन्होंने सेक्रेड कॉम्प्लेक्स ऑफ रतनपुर या सेक्रेड कॉम्प्लेक्स ऑफ जनकपुर का अध्ययन किया है, लेकिन अगर वो पूछते हैं कि क्या उनकी कोई पुस्तक आपने देखी है या पढ़ी है, और अगर आपने थोड़ा देख लिया है एंथ्रोपोलॉजिकल थ्योरी उनकी पुस्तक जो कि अवेलेबल है मार्केट में, बहुत पतली किताब है, आप पाँच दिन में पढ़ सकते हैं, तो आपका जो INTERVIEW होगा वो बहुत बेस्ट होगा, राइट। तो इस तरह से आप इन टॉपिक को तैयार कर लेंगे और फिर हम लोग आगे भी बात करेंगे आपके साथ INTERVIEW के संदर्भ में और भी हम बात करेंगे। आज बस इतना ही, thank you.